धेनुकासुर वध की कथा सुनिए प्रमाण के साथ। नमस्कार, मैं हूँ देवी चंद्रप्रभा और आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ shri gopal seva samiti YouTube channel पर। आप सभी भक्तों को चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए ताकि धार्मिक वीडियो प्रमाण के साथ आप तक सबसे पहले पहुँच सकें। वृंदावन में रहते हुए बलराम और श्री कृष्ण ने पौगंडावस्था में अर्थात छठे वर्ष में प्रवेश कर लिया था। बलराम और श्री कृष्ण के सखाओं में एक प्रधान गोप बालक थे जिनका नाम था श्रीदामा। एक दिन उन्होंने बड़े प्रेम से बलराम और श्री कृष्ण से कहा, हम लोगों को सर्वदा सुख पहुंचाने वाले बलराम जी, आपके बाहुबल की तो कोई थाह ही नहीं है। हमारे मनमोहन श्री कृष्ण, दुष्टों को नष्ट कर डालना तो तुम्हारा स्वभाव ही है। यहाँ से थोड़ी ही दूर पर एक बड़ा भारी वन है, उसमें बहुत सारे ताड़ के वृक्ष हैं। वे सदा फलों से लदे रहते हैं। वहां धेनुक नाम का दुष्ट दैत्य भी रहता है। उसने उन फलों को खाने पर रोक लगा रखी है। वह दैत्य गधे के रूप में रहता है। श्री कृष्ण, हमें उन फलों को खाने की बड़ी इच्छा है। अपने सखा ग्वाल बालों की यह बात सुनकर भगवान श्री कृष्ण और बलराम दोनों हंसे और फिर उन्हें प्रसन्न करने के लिए उनके साथ ताड़ वन के लिए चल पड़े। कैसे किया धेनुकासुर का वध? वन में पहुंचकर बलराम ने अपनी बाहों से उन ताड़ के पेड़ों को पकड़ लिया और बड़े जोर से हिलाकर बहुत से फल नीचे गिरा दिए। जब गधे के रूप में रहने वाले दैत्य धेनुकासुर ने फलों के गिरने का शब्द सुना, तब वह बलराम की ओर दौड़ा। बलराम ने अपने एक ही हाथ से उसके दोनों पैर पकड़ लिए और उसे आकाश में घुमाकर एक ताड़ के पेड़ पर दे मारा। घुमाते समय ही उस गधे के प्राण पखेरु उड़ गए। उसकी इस गति को देखकर उसके भाई बंधु अनेकों गधे वहां पहुंचे। बलराम तथा कृष्ण ने सभी को मार डाला। जिस प्रकार बलराम ने धेनुकासुर को मारा, ग्वालबाल बलराम के बल की प्रशंसा करते नहीं थकते थे। धेनुकासुर वह है जो भक्तों को भक्ति के वन में भी आनंद के मीठे फल नहीं खाने देता। बलराम बल और शौर्य के प्रतीक हैं। जब कृष्ण हृदय में हो तो बलराम के बिना अधूरे हैं। बलराम ही भक्ति के आनंद को बढ़ाने वाले हैं। ग्वाल बाल अब मीठे फल भी खा रहे हैं। स्तुति करते जाते थे। क्यों न हो, भगवान की लीलाओं का श्रवण कीर्तन ही सबसे बढ़कर पवित्र जो है। उस समय श्री कृष्ण की घुंघराली अलकों पर गौं के खुरों से उड़उड़कर धूली पड़ी हुई थी। सिर पर मोरपंख का मुकुट था और बालों में सुंदर सुंदर जंगली पुष्प गुंथे हुए थे। उनके नेत्रों में मधुर चितवन और मुख पर मनोहर मुस्कान थी।
वे मधुर मधुर बांसुरी बजा रहे थे और साथ ही ग्वाल बाल उनकी ललित कीर्ति का गान कर रहे थे। वंशी की ध्वनि सुनकर बहुत सी गोपियां एक साथ ही ब्रज से बाहर निकल आईं। उनकी आंखें न जाने कब से श्री कृष्ण के दर्शन के लिए तरस रही थी। गोपियों ने अपने नेत्ररूप भ्रमरों से भगवान के मुखारविंद का मकरंदरस पान करके दिनभर के विरह की जलन शांत की और भगवान ने भी उनकी लाज भरी हंसी तथा विनय से युक्त प्रेम भरी तिरछी चितवन का सत्कार स्वीकार करके ब्रज में प्रवेश किया। उधर यशोदा मैया और रोहिणी का हृदय वात्सल्य स्नेह से उमड़ रहा था। उन्होंने श्याम और राम के घर पहुंचते ही उनकी इच्छा के अनुसार तथा समय के अनुरूप पहले से ही सोच संजोकर रखी हुई वस्तुएं उन्हें खिलाईं पिलाई और पहनाईं। माताओं ने तेलोबटन आदि लगाकर स्नान कराया। इससे उनकी दिन भर घूमने फिरने की मार्ग की थकान दूर हो गई। फिर उन्होंने सुंदर वस्त्र पहनाकर दिव्य पुष्पों की माला पहनाई तथा चंदन लगाया। तत्पश्चात दोनों भाइयों ने माताओं का परोसा हुआ स्वादिष्ट अन्न भोजन किया। उसके बाद बड़े लाड़ प्यार से दुलार दुलार कर यशोदा और रोहिणी ने उन्हें सुंदर शैया पर सुलाया। श्याम और राम बड़े आराम से सो गए। कथा सभी को शेयर करें। फिर मिलती हूँ नई धार्मिक कहानी के साथ। आप रखिए अपना ख्याल। राम राम सा।